हेलो, good evening.
हेलो, हाँ जी, Good evening, good evening. Audio जा रही है ना? स्क्रीन विजिबल है?
आ रही है सर, आ रही है।
फिर से एक बार बता रहा हूँ, आप लोग अगर किसी को कोई डाउट है तो एक बार फिर देख लो, फिर स्टार्ट करेंगे चैप्टर वन, ठीक है? किसी का ऐसा है जिसका नहीं हुआ इंस्टॉल? अच्छा, सभी का हो गया।
सर सर
हाँ जी। हम्म, हम्म।
हेलो।
हाँ हाँ।
सर बोल रहे हैं ना कि मेरा सिस्टम जो है लैपटॉप वो बीआईओएस मोड जो है लीगेसी है, बट उसमें ना प्रॉब्लम आ रही है कि उस बीआईओएस सिस्टम में जो यूईएफआई होना चाहिए उसके लिए।
किसके लिए? आप डायरेक्ट अपनी मेन मशीन पे इंस्टॉल कर रहे हैं?
सेंटोएस के लिए।
वीएमवेयर पे इंस्टॉल कर रहे हो ना आप?
सेंटोएस वीएमवेयर जब इंस्टॉल किए ना सर, तो उसके बाद एरर आया, द हॉट सपोर्ट से Intel V two X but Intel V V T X is disabled.
हम्म हम्म। तो उसमें बायोस में जाके इंटेल वर्चुअलाइजेशन ऑन कर दो आप, ठीक है?
तो सर वो बायोस में जाने के बाद मैंने किया, इनेबल भी किया हूँ, बट वहां पे ना वो बोल रहा है मेरा लैपी है जो सिक्सटी फोर बिट का है, फिर भी वहां पे नहीं ले रही है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। बायोस में, बायोस इंटेल वर्चुअलाइजेशन,
हाँ। हाँ।
आप जब अपने इंटेल बायोस में जाएंगे एफ टू या एफ ट्वेल्व या डेल की से ओपन करके, तो उसमें आपको कुछ इमेज मिलेगा इस तरीके से, एफ एट से जिससे भी।
F eight sir.
तो ये जो ऑप्शन है ना वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी, इसको आप ऑन करके फिर एफ टेन से सेव कर देना, ओके।
Yes sir. हाँ।
और जब आप उसके बाद वी, हाँ, इसको ऑन करेंगे तभी, नहीं तो वो बार बार वही देगा कि इंटेल वीटी यहाँ से ये एरर है, राइट।
अच्छा, ये वर्चुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी। हाँ। Okay sir.
उसके बाद आपके पास ये जो सेंट ओएस का, अच्छा, ठीक है, मैं स्टार्ट स्टार्ट करता हूँ how to install again.
हाँ।
And अभी से बिल्कुल ध्यान से सभी लोग समझेंगे और कोशिश करें, लंबा सिलेबस है ना, तो ऐसा नहीं है कि हम रिपीट बार बार करा पाएंगे।
हाँ।
डाउट होगा उसको सॉल्व कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि कल का सेशन फिर आज कराएं, आज वाला फिर कल, ऐसे नहीं हो पाएगा।
ओके सर।
स्टार्टिंग में एक दो दिन ठीक है, आप लोग थोड़ा सा अभी मैनेज कर रहे हो, मैनेज कर लो, बट थोड़ा सा be concentrate and try to learn, okay. सारी चीजें करने की और खुद से प्रैक्टिस करेंगे सारी चीजें। बाकी मैं आ, अदर चीजें जो भी हैं वो प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो चलो अभी हमारे पास सेंट ओएस यहाँ पे देख रहे हो टेन जीबी का ये मैंने डाउनलोड कर लिया है, and I have VMware player, okay, and now I am going to install VMware, sorry, CentOS on VMware player, okay. So first of all we have to create a new virtual machine. So click on new virtual machine and then select I will install the operating system later, and then again you can click on next button and then select your Linux version. So this is the version of my operating system and then click on next button.
Sir यहाँ पे मैंने माइक्रोसॉफ्ट विंडोज सेलेक्ट किया था।
आप इंस्टॉल माइक्रोसॉफ्ट कर रहे हो
सॉरी माइक्रोसॉफ्ट नहीं, वो विंडोज किया था।
तो विंडोज नहीं करना ना, अभी जो मैं बता रहा हूँ ये करना, ठीक है।
Okay sir.
तो यहाँ पे आपने क्या सेलेक्ट करना है, सेंट ओएस। देखो सेंट ओएस के इंस्टॉलेशन में सबसे पहले सेंट ओएस की इमेज डाउनलोड करने के बाद आपने क्या करना है, create a new virtual machine, okay, and then click on I will install the operating system later. This is the good manner और good option to install the operating system, okay, best option है यहाँ से। अगर आप इन दोनों में जाते हैं तो little bit complicated, but if you go with I will install the operating system later, this is good for you, okay, and easily you can install as per your uh, requirement, as per your hardware requirement, okay. So I'm selecting this one and then next, and then choose your version and then next, and you can retype or matlab rename your operating system like, uh, CentOS temp, matlab this is temporary operating system, uh, for CentOS. मुझे इसको हमेशा के लिए नहीं रखना है ताकि मैं समझ पाऊँ कि मुझे इसको डिलीट करना है, फालतू का डेटा नहीं, कुछ ही दिन में, दो चार दिन बाद मुझे डिलीट करना पड़ेगा। एंड यहाँ पर मैं सेलेक्ट करूंगा कि मुझे इसको सेव कहाँ पे करना है, तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर देता हूँ, ठीक है, मेरा जो डिफॉल्ट लोकेशन है डॉक्यूमेंट वही मैं रहने देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो यूजर से इस डॉक्यूमेंट के अंदर मैं इसको इंस्टॉल करूंगा, ओके, सॉरी, uh, इसी के अंदर मैं डॉक्यूमेंट्स के अंदर इंस्टॉल करूंगा एंड then next कर दूंगा। यहाँ पे thirty G B at least minimum आप स्पेस देंगे and then store virtual disk as a single file, okay. आप इस पे क्लिक करें and then click on next button and customize hardware. Also you can click on finish button and after that you can customize your hardware from edit virtual machine option, okay. Uh, you can click on this particular option and then see this is the customization option for your virtual machine. So you have to select CD DVD and then you have to add, uh, your ISO file Like this is the ISO file for CentOS, uh, iOS, sorry ISO, and this is the CentOS ISO file, and that's all. And finally you have to change one more thing, which is processor detail, and, uh, uh, select it 2 core. Okay, जब भी आप दो कोर, दो कोर कर देंगे ना, दो कोर में क्या होगा कि आपका जो मतलब वर्किंग स्मूथनेस है वो काफी अच्छा होगा। वन कोर पे भी चलेगा, नहीं होता है कि जैसे कि I three, I five, I seven जितना बेस्ट आप रखेंगे वो सब उतना अच्छा चलता है। तो अगर मान लिया कि आपके पास डुअल कोर की मशीन है, मेन मशीन आपका डुअल कोर है, तो उसके अंदर नहीं ऐसा कुछ करना है। थोड़ा सा इसके बारे में मैं यहाँ पे समझा दूं। लाइक मैं यहाँ पे एक शेप ऐड करता हूँ, चलिए कोई नहीं, तो मैं एक काम करता हूँ, एक मिनट, एक हार्डवेयर पहले वर्चुअलाइजेशन को समझो कि कैसे हमें मशीन क्रिएट करनी होती है। बिल्कुल बेसिक से आप लोगों को पढ़ाया जा रहा है तो बहुत ध्यान से चीज़ों को समझेंगे। ओके, एंड इस चीज़ पे फिर काम करेंगे। म्यूट रखेंगे अगर अपने एंड से कोई ज़्यादा क्वेरी नहीं है, सब चीज़ें पहले समझने की कोशिश करें। तो मैं यहाँ पे एक पीसी इमेज ले लेता हूँ। लाइक हमारे पास एक मशीन है और ओके, तो यहाँ पर मैंने एक मशीन ले लिया और ये आप देख सकते हो आपके पास जो भी मशीन है, लाइक हमारे पास एक ये कंप्यूटर है और इस कंप्यूटर का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो क्या है मैं यहाँ पे मेंशन करता हूँ। लाइक ये कोर I three है, राइट, या मान लिया ड्यूअल कोर है, बिल्कुल जो बहुत पहले आता था ड्यूअल कोर ओएस है। तो ड्यूअल कोर ओएस में आप दो कोर या I three वहाँ चार कोर लगाने से कोई मतलब नहीं होगा। अभी यहाँ पे बता रहा था ड्यूअल कोर अगर आपके पास मशीन है, मेरे कहने का मतलब है कि जो आपकी आ, मशीन की हाईएस्ट कॉन्फ़िगरेशन है इससे हमेशा, मतलब कि ये मान लिया मेरे मशीन का हाईएस्ट कॉन्फ़िगरेशन है, तो इससे हम हमेशा क्या करेंगे, डाउन में अपने मतलब कि लो कॉन्फ़िगरेशन में अपने वीएमवेयर का मशीन बनाएंगे। ओके, वीएम मशीन बनाएंगे, राइट। जैसे आपके मशीन पर या आपके वीएमवेयर पर अगर एट जीबी का रैम है, समझ रहे हो आप, अगर एट जीबी रैम है तो आप अपने वीएमवेयर वाली मशीन यानी कि वर्चुअल मशीन पर मैक्सिमम कितना रैम दे सकते हैं,
Four
फोर जीबी। मतलब हमेशा कितना प्रोवाइड कर सकते हो आप, मैक्सिमम हाफ स्पेस अपने वर्चुअल मशीन के लिए आप दे सकते हो। ये हमेशा फंडामेंटल यूज करेंगे तो आपका कभी भी मशीन हैंग नहीं होगा। ओके, और अगर आपने इससे ज्यादा इस्तेमाल किया अपने वर्चुअल मशीन में, जैसे छह जीबी दे दिया, पाँच जीबी दे दिया, कुछ ऐसे, और आपका सिर्फ आठ जीबी है और छह जीबी आप वीएमवेयर पे चला रहे हो, तो कहीं ना कहीं लैग होना स्टार्ट हो जाएगा, उतना देने की जरूरत नहीं है, राइट।
तो ये मेरा यहाँ पे समझाने का मतलब था। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन में मेरा अभी I three है तो मैं दो कोर आराम से, हम हमेशा डुअल कोर है तो भी I three, I five, I seven जो भी आपके पास सभी पे dual at least two core processor select करके काम करेंगे। ओके, मेमोरी एटलीस्ट आप दो जीबी कर देंगे यहाँ से two zero four eight. And इसका मैंने वीडियो भी सेंड कर दिया है, सेम ऐसे ही होगा, आप उसको देख लेना। And then finally play virtual machine करना है, and then you can see the installation screen like the steps to install. So this is the steps where you can, uh, select install CentOS Linux 8. Okay, first option is install select install CentOS Linux 8. तो ये हमें सेलेक्ट करना होता है। अगर आप सेकंड वाले पे जाते हो तो ऑलरेडी मैंने बताया था कि ये आपके हार्ड डिस्क का, अ, चेकिंग करेगा, थोड़ा सा समय लगाएगा, तो ये सब चीजें करते हैं। तो हार्ड डिस्क अगर बहुत पुरानी है तो हमेशा चेक करके इंस्टॉल करें, जैसे पाँच साल छह साल पुरानी है, तीन साल चार साल, तो उसमें एक बार चेकिंग लगा दे ताकि linux उसके अकॉर्डिंग अपने, अ, सॉफ्टवेयर से अपने टूल से उसको चेक करके प्रॉपर मेंटेन कर ले, अपने हिसाब से उसको सही करने की कोशिश करता है linux. तो बेस्ट ऑप्शन है linux का ये। बट हमें पता है हमारा न्यू है तो हम फर्स्ट ऑप्शन के थ्रू इंस्टॉल न्यू, अ, सेंटोएस पे सेलेक्ट कर देंगे। ओके, एंड then यहाँ पे हम लोग फिर आगे कंटिन्यू रखेंगे। ओके, देखो जो हमने रेड हैट का इंस्टॉलेशन स्टार्ट किया था वो भी यही सेम था, इसमें भी यही सेम है। ओके, तो अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करके कंटिन्यू पर क्लिक करें। Done. And, uh, installation destination, so you have to select your HDD, then okay, and finally you can, uh, change time and date setting, like you can change your local zone. So Asia Kolkata is for India country. Okay, so Asia Kolkata, and then done. And finally you can configure user password. This is the administrator user, uh, which name is root. This is the user password, and you have to create one more user which is local user. Okay, दोनों यूजर क्रिएट करना और कॉन्फ़िगर करना जरूरी है, है ना। जब भी आप लॉगिन करेंगे, अगर आपने रूट का पासवर्ड नहीं दिया है तो फिर आपको थोड़ा सा मेंटेन आगे चल के मेंटेन करना पड़ेगा, मैनेज करना पड़ेगा कि क्या पासवर्ड कैसे देना है, परमिशन वगैरह फिर मेंटेन करनी पड़ेगी। तो मैंने रूट का पासवर्ड सेट कर दिया एंड मैं यहाँ पे एक नया यूजर क्रिएट कर देता हूँ which is, uh, student and password for student.
लाइक like, मैंने यहाँ पे पासवर्ड दिया एंड फाइनली डन, तो ये मेरा एक पासवर्ड हो गया। एक यहाँ पे सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से मैं ऑप्शन बता दूं कि जब भी आप अपने linux मशीन को ऑन करें हमेशा लोकल यूजर की मशीन से ऑन करें या काम करें इस पे, चाहे विंडोज़ या कोई भी ओएस आप यूज़ करें, हमेशा लोकल यूजर से काम करें। जब आपको एडमिनिस्ट्रेटर यूजर की ज़रूरत हो तब उसको लॉगिन करें, नहीं तो जैसे हैक अटैक होने पर अगर कोई भी आपके सिस्टम के अंदर एंट्री कर लेता है हैकर अटैकर, तो बहुत आसानी से आपके सिस्टम को रूट के प्रिविलेज पर एक्सेस कर सकता है और किसी भी तरीके का डिजायर्ड चेंजेस कर सकता है वो। तो बेस्ट है कि अगर आपने लोकल यूजर से लॉगिन किया है, कोई हैकर अटैकर उसमें लॉगिन कर लेता है तो उसको थोड़ा सा और सफर करना पड़ेगा, थोड़ी और मेहनत करनी पड़ेगी to break the root password और to gain the access behalf of root password, behalf of root user. Okay, तो ये सारी चीजें होती हैं। तो बेस्ट क्या है कि एक लोकल यूजर से हमेशा लॉग इन करें एंड then begin installation पे क्लिक कर देंगे, फाइनली आपका इंस्टॉलेशन डन। अब बताओ किसी को कोई डाउट यहाँ पे? ये दो दो बार बताया जा चुका। तो मैं ऑलरेडी इंस्टॉल कर, कर रखा हूँ, मैं इसको क्या कर देता हूँ क्लोज, और मुझे इसको इंस्टॉल नहीं करना। ऑलरेडी हमारे पास मशीन बनी बनाई है, तो बनी बनाई मशीन मैंने इसीलिए बताया था ना, मेरे पास सारा बैकअप पड़ा हुआ है। तो एज पर आर नीड हम वहाँ से क्या कर लेते हैं, एज पर माई नीड हम वहाँ से अपनी मशीन को एक्सेस कर लेते हैं। तो मैं इसको क्या कर देता हूँ यहाँ से शट डाउन गेस्ट, ये हमारा गेस्ट शट डाउन हो जाएगा। अगेन मैं वीएमवेयर ओपन करता हूँ और हमारी बनी बनाई मशीन कैसे एक्सेस करना है उसको मैं दिखाता हूँ। बट बिफोर दैट मैं ये टेम्परेरी मशीन यहाँ से क्या कर देता हूँ, डिलीट फ्रॉम डिस्क। दो ऑप्शन है, delete from disk and remove. Remove करेंगे तो बस यहाँ से नेम हटेगा, बाकी ये जो जिस लोकेशन पे स्टोर है वहाँ डेटा रहेगा। डिलीट फ्रॉम डिस्क कर देंगे तो परमानेंटली आपका डेटा स्टोरेज से भी, जो लोकेशन पे डेटा सेव था वहां से भी ये डिलीट हो जाएगा। तो मुझे डिलीट करना है। एंड देन फाइनली अगर आपके पास बनी बनाई मशीन है तो मैं यहाँ से open virtual machine and then जहाँ कहीं भी हमारा मशीन है वहाँ पे क्लिक करूंगा। सेंटोएस 8 यहाँ पे है, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ and power on. So this is the Linux machine. तो जब भी ये लॉगिन होगा आप देखो कैसे इसका व्यू लुक ये सब चीज़ें आता है। मैंने दो यूजर जो बनाने के लिए कहा था वो भी ज़रूरी है, नहीं तो फिर दिक्कत ये होती है कि आपका रूट की प्रिविलेज चाहिए कि कोई भी काम करते समय सब चीज़ें, तो वहाँ पे एक और स्टेप आगे चल के आपको रूट की परमिशन कैसे एनेबल करना है यूजर को, ये सब देखना पड़ेगा। तो वो अभी आगे बताया बताया जाएगा कैसे यूजर मैनेज करना होता है कंप्लीट। तो लॉगिन हो जाए हमारी मशीन, उसके बाद हम लोग आगे कंटिन्यू रखते हैं।
इंस्टॉलेशन सेंटोएस का किया आप लोगों ने या रेड हैट का, linux का?
CentOS.
CentOS.
थोड़ा सा हैवी operating system है, लाइक टेन जी बी का operating system है, तो थोड़ा सा ये टाइम लगाएगा। बट एक दो बार जब इस पे आप काम कर लेंगे, जब मशीन पूरी स्मूथली रन होने लगेगी, तो दोबारा ऑन ऑफ करने में कोई टाइम नहीं लगेगा। ओके, तो ये हमारा सेंट ओएस है। सेंट यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, C E M T O S, ये हमारा एक लोकल यूजर है और नॉट लिस्टेड। अगर आप नॉट लिस्टेड पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे पूछ रहा है यूजर नेम, तो मैं यहाँ पे रूट वाला जो कि एडमिनिस्ट्रेटर यूजर है इसको लॉगिन कर सकता हूँ, या कोई भी यूजर नेम और पासवर्ड का इस्तेमाल करके नॉट लिस्टेड पे आके मैं लॉगिन कर सकता हूँ। जैसे मैंने रूट लिखा और इसका पासवर्ड मैंने दे दिया, जो भी इसका पासवर्ड है, और मैं जैसे एंटर करूंगा ये लॉगिन हो जाएगा। तो फर्स्ट टाइम हम लॉगिन करके देखते हैं अपने सेंटोएस मशीन पर कैसा ऑप्शन दिखता है। So this is the first look for your CentOS 8 operating system. And ये वेलकम स्क्रीन के साथ कुछ बेसिक कॉन्फ़िगरेशन पूछेगा, like what is your language, select your language, select your keyboard typing speed, location, location को ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट करिए, कॉन्टेक्ट योर, मतलब जैसे नहीं होता है कि एक मोबाइल या कुछ भी नया खरीदते हो तो अकाउंट वगैरह लॉगिन करने के लिए पूछता है। So if you have account related to Google, Nextcloud और Microsoft, so you can add. Okay, and then आप यहाँ पे स्किप कर दें, इसको ज़रूरत नहीं है तो सेंटोएस स्टार्ट कर दें। तो यहाँ पे अभी आ जाएगा।
सर स्क्रीन पे हमें अ, क्या चूज करना होता है?
यहाँ पे इस स्क्रीन पर
हाँ जी।
ये स्क्रीन गेटिंग स्टार्टेड का है, और यहाँ पे जैसे नहीं होता है कि बेसिक linux के बारे में linux ऑर्गेनाइजेशन या linux ओनर जो भी हैं इनके, उन सब लोगों ने यहाँ पे कुछ वेबसाइट का लिंक दिया है, कुछ इसके बारे में नोट वगैरह दिया होगा, कुछ वीडियोस है, अगर आप लोगों को पढ़ना देखना है तो आप यहाँ पे जाकर इसको देख सकते हैं, इंटरनेट अगर चल रहा है तो, है ना। बाकी इसका कोई ज़रूरत नहीं है। ये बस नहीं होता है कि एक डेमो वीडियोस यहाँ पे है कि कैसे यूज करना है, कैसे क्या है, राइट। तो इसको आप क्लोज कर देंगे। फाइनली यहाँ पे हमारा आ गया linux सॉरी सेंटोएस का फर्स्ट स्क्रीन। तो सबसे टॉप पर आप देख सकते हो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, कैलेंडर डिटेल्स, ओके। और यहाँ पे एक्टिविटीज में आप लोगों को कंप्लीट एप्लीकेशन और सारा ऑप्शन मिल जाएगा। डिफॉल्ट ब्राउजर फायरफॉक्स है, जैसे कि माई कंप्यूटर आपका उसमें होता है विंडोज में, वैसे यहाँ पे फाइल्स है। सॉफ्टवेयर यहाँ पे एप्लीकेशन, जैसे कि विंडोज में ये होता है ना मार्केट प्लेस के लिए ये माइक्रोसॉफ्ट स्टोर मोबाइल में आप देखते हो प्ले स्टोर होता है, तो ऐसे ही करके देखो यहाँ पे भी पूरा का पूरा एक इसका स्टोर बना हुआ है।
यस सर।
इस पे आप इंटरनेट चल रहा होगा, आप जब इस पे क्लिक करेंगे जाएंगे तो बहुत सारे टाइप्स से रिलेटेड आप इसमें फ्री में एप्लीकेशंस डाउनलोड कर सकते हैं, सब कुछ है ना। बहुत अच्छे अच्छे बहुत एडवांस लेवल के एप्लीकेशंस इसमें फ्री में मिलते हैं जो कि अदर कोई भी नहीं प्रोवाइड करता। और यहाँ पे हेल्प के लिए है, जैसे कि अगर आपको कोई भी टॉपिक से रिलेटेड कुछ हेल्प चाहिए जो भी है, तो यहाँ पे देखो log out, power off, switch user ऐसे चाहिए, मतलब ये सब पढ़ना है तो इस पे क्लिक करो, ये बताएगा लॉक स्क्रीन के लिए क्या करना होगा यहाँ पे, मतलब अगर कभी पढ़ना है तो, तो ये देखो दिया हुआ है कैसे क्या करना है। एंड बैक करके आप अदर भी यहाँ पे जैसे जीनोम ग्राफिकल इंटरफेस के बारे में, नेटवर्क एंड वेब मेल के बारे में पढ़ना है तो वायरलेस नेटवर्किंग कैसे यहाँ पे सेट होगा, ईमेल वगैरह कैसे सेट होगा, नेटवर्क टर्म्स वगैरह के बारे में, वायर्ड नेटवर्किंग का देखना है, वीपीएन कैसे कनेक्ट होगा, तो यहाँ पे देखो स्टेप बाय स्टेप दिया हुआ है। तो ये सब हेल्प वगैरह के लिए, डेमो पर्पस के लिए बहुत सारी चीजें इसमें आप सीख सकते हैं। ये सबसे मेन ऑप्शन है विच इज टर्मिनल. टर्मिनल पर आपको अगर काम करना स्टार्ट करते हो linux पर सबसे पहले तो ये ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा और यहाँ पे जितनी भी कमांड्स आपको आती हैं सब कुछ यहाँ पे टर्मिनल यानी कि इसी सेल पर अप्लाई करना होता है। इसको सेल भी बोला जाता है, ओके, टर्मिनल या कमांड प्रॉम्प्ट विंडोज में जैसे होता है। तो बहुत सारी कमांड्स यहाँ पे आप अप्लाई करके काम कर सकते हैं। विंडोज operating system में कमांड इजी नहीं है और linux operating system में ग्राफिकल काम करना इजी नहीं है, है ना। linux बेस टोटल बनाया गया है कि आप ग्राफिक का इस्तेमाल ना करें, बाकी आप 70-80% तक आप कमांड के थ्रू सारा काम करेंगे तो बेस्ट रिजल्ट आपको मिलेगा एंड बहुत अच्छा सा आप सारा काम और सारे सर्विसेज को मैनेज कर पाएंगे। Related any task if you want to manage in Linux operating system, so definitely you have to go with command line interface, okay, or shell. This is the shell prompt, okay. तो यहाँ पे जाना पड़ेगा, सब बताया जाएगा आगे चल के। और जस्ट यहाँ पे आप आ जाएंगे, यहाँ पे कुछ स्क्रीन दिख रहा है, जैसे कि क्लिक करिए तो वायर्ड सेटिंग, अभी इंटरनेट यहाँ पे ऑफ है तो मैं यहाँ से क्लिक करके कनेक्ट कर दूंगा तो मेरा इंटरनेट भी चलने लगेगा। एंड यहाँ पे ब्लूटूथ ऑन है, रूट यूजर से मैं लॉग इन हूँ, यहाँ से आप पावर ऑफ कर सकते हैं, यहाँ से स्क्रीन लॉक हो जाएगा और यहाँ से आपके कंप्यूटर की कंप्लीट सेटिंग ओपन होकर आ जाएगी। See wifi setting, Bluetooth, Bluetooth setting, background setting, notification setting, search setting, region language, जो भी आपको सेट करना है। लाइक अगर मुझे बैकग्राउंड की सेटिंग करना है तो मैं यहाँ से जैसे मान लिया कि बैकग्राउंड में कितने वॉलपेपर हैं, इस पर क्लिक करिए और ये सब वॉलपेपर हैं। अब जो भी आपको बेस्ट लगता है उस हिसाब से फिर यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लें। जैसे मैं यहाँ पे रेड वाला कर देता हूँ, सेलेक्ट कर देता हूँ,
तो ये सेटिंग का ऑप्शन कहाँ से आया आपके पास?
ये यहीं से सारा ऑप्शन है
अच्छा अच्छा।
और यहाँ स्क्रीन पर राइट क्लिक कर दोगे तो भी आपको ये चीज मिल जाएगी। ओके,
ठीक है।
तो यहाँ से सारी चीजें मिल जाती है। तो एज पर योर रिक्वायरमेंट आप यहाँ पे डेस्कटॉप वॉलपेपर, स्क्रीन रिजोल्यूशन जो भी है सारा सेट कर सकते हैं। डिस्प्ले की सेटिंग में ये सब आ जाएगा, कितना रिजोल्यूशन आपको चाहिए स्क्रीन का, और printer setting, removal media, pen drive वगैरह से रिलेटेड, और कलर वगैरह की सेटिंग, जो कुछ भी है यहाँ पे सब, कीबोर्ड वगैरह कौन से आ, उसका चाहिए। तो बाय डिफॉल्ट जो कीबोर्ड वगैरह वही रहने देंगे, सारी सेटिंग इसमें ट्राई नहीं करने लगना, नहीं तो कुछ लिखोगे कुछ लिखाएगा। बाकी जो सेटिंग है जैसे नेटवर्क सेटिंग है, डिवाइसेस सेटिंग है, ये बा, बाकी की बहुत सारी चीजें अभी आपको पढ़ाई जाएंगी। तो बस एक ओवरव्यू दिखाना था कि ग्राफिकली कैसे आप linux operating system को इस्तेमाल कर सकते हो। आई थिंक ये बहुत ही आसान है ग्राफिकली थोड़ा सा देखना और इसको मैनेज करना, बट इसको कंप्लीट मैनेज करना है तो हमें कमांड लाइन operating system को यूज करना पड़ेगा। लेकिन उसको या कमांड लाइन से सीखने से पहले, कोई भी बेसिक टास्क या सारी चीजें मैनेज करने से पहले हम लोग linux को थोड़ा अच्छे से समझ लें कि एक्चुअली linux है क्या। ओके, तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन टू linux यहाँ से स्टार्ट होता है। और linux क्या है, कैसे काम करता है। तो linux जो है एक ओपन सोर्स फैमिली से बिलोंग करता है। ओपन सोर्स फैमिली इसको बोला जाता है इस वजह से क्योंकि इसको फ्री में आपने डाउनलोड करना है और फ्री में इस्तेमाल करना है। There is no need to pay money, right. पहला तो ये ऑप्शन क्लियर है ना सभी को? Okay,
Yes sir.
Yes sir.
so second thing, Linux developed by Linus Torvald और linus टॉरवाल्ड्स, जो भी आप बोले इसको, तो developed by Linus Torvald in seventeenth September 1991। Okay, तो 17 सितंबर 1991 को लीनियस टॉरवाल्ड ने डेवलप किया था इसको, बाय लीनियस टॉरवाल्ड। इतना ज्यादा लेट, बट आप लोगों को हिस्ट्री में मिलेगा 70 के आसपास कोर, जावा और इन सब चीजों के बिहाफ पर इसका वर्किंग और ये सब चीजें स्टार्ट हो गया था, राइट। तो एक नहीं होता है कि प्रोग्रामिंग, कोडिंग, सेल वगैरह पे काम करना 70 71 से ही स्टार्ट हुआ था, बट इसका जो ऑफिशियली एक नहीं होता है कि डिस्ट्रीब्यूशंस इस समय आया। एंड then Linus Torvald जो है इसके अंदर जितने भी पैकेजेस हैं, जो भी पैकेज आप मतलब कि लीनियस टॉरवाल्ड एक ऐसा मतलब बंदा था जिसने जब भी मतलब कि देखा कि कोई भी operating system है या कोई भी चीज जो लोगों का है तो वो बिल्कुल पैसे देना पड़ रहा है। वो एक यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट था, स्टूडेंट थे था क्या, तो उन्होंने क्या करा कि एक ऐसा मतलब कि उनको प्रोजेक्ट के लिए कि इतना पैसा देना पड़ेगा, जैसे नहीं होता है कि काम करना कोई भी प्रोजेक्ट बनाने के लिए इस एप्लीकेशन का ये है, उस एप्लीकेशन का ये चार्ज पड़ रहा है, मार्केट में हर चीज का एक प्राइस होता है। बट इन्होंने क्या किया कि एक ऐसा operating system डेवलप किया और उसको हमेशा के लिए फ्री बोल दिया। ओके, बोला कि अगर आप कोई काम करना चाहते हैं तो आप अपना एजुकेशनल और इन सब चीजों के लिए फ्री में यहाँ से सारी चीजें यूज करिए और ये बिल्कुल फ्री होगा। तो इस पर्पस से लीनियस टॉरवाल्ड ने एक open source Linux operating system को यहाँ पे क्या किया, डेवलप किया। एंड इसके जो पैकेजेस रखा, जैसे कि इसमें एक्स वाई जेड पैकेज आप इंस्टॉल करना चाहते हो तो definitely you can use free और open source package manager to install the particular package and you can use without paying any money. बिना कोई मनी पे करे आप इसको आसानी से इस्तेमाल कर सकते हो। डिफरेंसेस की अगर आप लोग बात करेंगे linux का या फीचर का, तो ये सब चीजें देखो। सबसे पहले तो this is the most popular and secure operating system, बहुत ही सिक्योर और पॉपुलर operating system है। IT industry की अगर बात करें तो मैक्सिमम ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस जो भी होती हैं वो सब linux बेस्ड सर्वर अपनी कंपनी के लिए ऑपरेट करती हैं, इंस्टॉल करती हैं, क्योंकि उसके अंदर थोड़ा सा क्या होता है, जैसे विंडोज भी इस्तेमाल होता है, ऐसा नहीं है कि वो है, बट linux का मार्केट कैप्चर अगर डेप्थ में देखेंगे तो काफी ज्यादा है। जैसे गूगल का सर्वर हुआ, ये जो भी मतलब ये सब है, ये सब अपने linux operating system पे काम करते हैं। रिसर्च सेंटर हुआ, चाहे आप इंडियन रिसर्च सेंटर की बात करें, यूएसए बेस्ड रिसर्च सेंटर की बात करें, तो एवरीथिंग क्या है, run by Linux operating system. One more operating system which is developed by India, Bharat के द्वारा डेवलप किया गया था। Anyone know that what what is the name of that particular operating system? No. तो इसका हिस्ट्री आप देख लेना, I think BOSS, B O S S करके है, जो कि इंडियन uh, मतलब कि स्टैंडर्ड पर होता है।
सी डैट नहीं किया तो।
हाँ जी, तो इसको भी आप थोड़ा सा देखेंगे और ये बेस्ट आपको मिल जाता है कि हाँ आ, मतलब अच्छा ये भी है, इसको भी आप फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो। B O S S operating system, O S download ये, ओके। तो ये आप देख सकते हो, download B O S S Linux, और ये भी पूरा का पूरा एक मतलब अच्छे लेवल पर इस्तेमाल करा जाने वाला जो भी है, जैसे नहीं होता है इसरो और इन सब चीजों में, तो इस operating system का इस्तेमाल किया जाता है और ये इंडियन कम्युनिटी द्वारा डेवलप किया गया है। तो ये सब चीजें आप देख सकते हैं, इसको भी फ्री में डाउनलोड करके वो यूज कर सकते हैं। So it is most popular and secure operating system. Second thing, free और open source operating system. I, I, I think there is no need to pay any amount for ISO file, no need to pay any amount for package. Okay, everything is free. सब कुछ यहाँ पे फ्री है। Free to download and distribute, even then you can download free and you can distribute free. Free में आप डाउनलोड कर सकते हैं और दूसरे को भी शेयर कर सकते हैं, कोई ऐसा नहीं पॉलिसी या कुछ ऐसा है। Okay, and free applications are packages, everything, सब कुछ यहाँ पे फ्री है, free free. And then you can get free update from the satellite server. Like अगर आप अपने मशीन पर एक बार सेंट ओएस इंस्टॉल कर देते हो और इस सेंट ओएस का आपने छः महीना इस्तेमाल किया। विंडोज में देखो क्या होता है, जब तक आप लाइसेंस नहीं लेते हो तो मैक्सिमम क्या होता है कि आपको अच्छे अपडेट नहीं मिलते या उस लेवल पर अपडेट नहीं मिलते। बट सेंट ओएस क्या करता है कि अगर आप अपडेट ले रहे हो अपने सिस्टम का तो ये जो सैटेलाइट सर्वर होगा, जहाँ कहीं भी सर्वर रखा हुआ है सेंट ओएस का या जो रेपो रेपो सर्वर्स रखे हुए हैं, ये आपको फ्री अपडेट देंगे, no without paying any money. सब कुछ फ्री में आप लोगों को मिलता रहेगा और डेली बेसिस पर आपको अपडेट मिलेंगे। जो भी बग्स वगैरह होंगे रिपोर्ट करने पर उसका भी अपडेट आपको मिलेगा। तो इस वजह से ये बिल्कुल फ्री और बेस्ट operating system आपको आ, मिल जाता है, राइट। तो ये सारी चीजें हैं। अब यहाँ पे कुछ चीजें और हमें देखना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, लाइक विंडोज और linux में क्या डिफरेंस यहाँ पे है। विंडोज और linux में अभी कोई डिफरेंस लग रहा है? अभी बताइए आप लोग क्या डिफरेंसेस लग रहा है।
सर विंडोज ओपन सोर्स नहीं है, ये ओपन सोर्स है।
हाँ, फर्स्ट यही हमें मिल जाता है कि हमारा विंडोज क्या है।
विंडोज ग्राफिक के लिए।
हाँ, विंडोज ग्राफिकल एनवायरनमेंट में ज्यादा पॉपुलर है और linux हमारा जीयूआई में ज्यादा पॉपुलर है।
ये जीयूआई में नहीं है,
कमांड।
कमांड, अच्छा ठीक है,
<clears throat>
लेकिन सर विंडोज का आईएसओ फाइल तो हम डाउनलोड कर सकते हैं ना?
सीएलआई में।
हाँ बिल्कुल।
सर linux ज़्यादा सिक्योर है as compare to Windows.
हम्म, linux क्या है आपका ज्यादा सिक्योर हो जाता है। तो मैं यहाँ पे कंपेयर मतलब आ, वो लिख देता हूँ कि जैसे दोनों में डिफरेंसेस की अगर हम लोग बात करें रिलेटेड विंडोज एंड ये, तो विंडोज सर्वर या Windows operating system, Windows OS की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो नीड टू परचेज, मतलब it is not an open source operating system, है ना, नॉट ओपन सोर्स ओएस, ये एक ओपन सोर्स ओएस नहीं है। ऐसे ही मतलब कि एज पर योर लाइसेंस, मतलब कि मुझे दस यूजर का लाइसेंस, पांच यूजर का लाइसेंस, जैसा मुझे लाइसेंस रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से मुझे इसको पे करना पड़ता है। तो we have to pay pay for each licence. हर एक लाइसेंस के लिए हमें यहाँ पे क्या करना पड़ता है, पेमेंट करना पड़ता है। और कुछ इसमें not many customization available,
update.
Less secure.
हाँ कस्टमाइजेशन अवेलेबल नहीं है। अब ये कस्टमाइजेशन की बात मैं इस वजह से कह रहा हूँ क्योंकि linux को आप चाहो तो अपने अकॉर्डिंग मॉडिफाई करके अपना एक नया ओएस बना सकते हो। You are free to do this, आप फ्री हो इसको करने के लिए। बट विंडोज के अंदर कोई चेंजेस करके आप उसमें अपना नाम नहीं ऐड कर सकते, है कि नहीं। linux क्या है, एक ओपन कम्युनिटी को सपोर्ट करता है, एज अ वॉलेंटियर्स बहुत सारे इसके लिए काम करते हैं। एंड अगर आपको उस लेवल पर डेवलपमेंट और कोडिंग आती है तो definitely you can use your skill and you can create your own Linux operating system. Okay, तो इसके अंदर कुछ मॉडिफिकेशन चेंजेस करके आप इसमें बना सकते हैं, नो इशू, राइट।
एंड वन मोर थिंग, अभी क्या बोला मैम ने आप कि less secure operating system, definitely Windows operating system is less secure operating system. Easily hacker attacker can penetrate your machine, है ना। एनीवन कैन, मतलब इवन देन बंदा हैकर भी नहीं है, नॉर्मल टेक स्किल के साथ है, वो भी आपके इस ओएस को आसानी से कंप्रोमाइज कर लेता है। तो ये सब चीजें होती हैं। आप वन क्लिक पर इसके अंदर एंट्री कर लेते हैं, इसकी फाइल वगैरह को एक्सेस कर लेते हैं। बट linux के अंदर कोई प्रोग्राम अगर कोई भेज भी देता है तो जब तक उसकी स्क्रिप्ट रन नहीं होगी तब तक वो इंस्टॉल नहीं होगा। यहाँ पे single click dot T X file install हो जाता है, बट ऐसा linux के अंदर नहीं होता है। So Windows is more vulnerable, बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं? Windows more vulnerable OS and need a powerful antivirus. हमें एक पावरफुल एंटीवायरस की जरूरत पड़ती है, है कि नहीं? तभी हम इस पे प्रॉपर तरीके से नहीं होता है कि एक सिक्योर वे में अपने डेटा और सर्विसेज को रख सकते हैं। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे टास्क आ जाता है कि हाँ ये चीज आपका होना चाहिए। ओके, तो ये सारी चीजें हो गई। अब linux के बारे में आप लोगों को इतना बताया, इसके बारे में बताइए। सबसे पहले it is an open source. ये डिफरेंसेस हैं, इंटरव्यूअर कहीं पर भी जाएंगे तो पहला क्वेश्चन यही हो सकता है कि विंडोज या linux में क्या डिफरेंसेस हैं, या what are the differences between Windows operating system और linux operating system. तो सबसे पहले open source and second free to
Secure download
down download
and distribute.
and distribute.
Distribute sir.
One more thing, package free, free package, sorry package free, free packages. कोई भी पैकेजेस जो भी आपको चाहिए वो सब कुछ यहाँ पे फ्री है। And free to modify, more secure and no need of any, किसी भी तरीके के एंटीवायरस की जरूरत नहीं है ऑलरेडी, अगर आप इसको सिक्योर वे में चलाना जानते हैं तो, राइट।
क्योंकि वायरस अटैक इसमें ऐसे नहीं हो जाएगा कि कोई भी वायरस आपके सिस्टम पर सेंड कर दिया और वो हैक हो जाएगा। बट हाँ, होता ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल सिक्योर हो गया, आप इस पे भरोसा कर लीजिए और इसी पे सब करिए, कुछ भी ऐसा नहीं है कि इसके अंदर हैक नहीं होगा, तो हो जाएगा, बट ये थोड़ा सा डिफरेंसेस रखेंगे। तो स्क्रीनशॉट अगर लेना है इन डिफरेंसेस को ले लो, इतना बहुत है, छः छः सात सात डिफरेंसेस कोई कितना पूछेगा एचआर इंटरव्यू में अगर ये सारी चीजें देखता है तो। ये हमें देखने को मिलता है, राइट। एक जैसे कि आपने देखा इंस्टॉलेशन देख लिया, बेसिक जीयूआई फीचर देख लिया, एंड आपने यहाँ पे linux और विंडोज के बीच में डिफरेंस आपने देख लिया। एंड अब यहाँ पे linux distro के बारे में बात करते हैं। तो डिस्ट्रो मतलब होता क्या है, linux के कितने डिस्ट्रीब्यूशंस हैं या कौन-कौन से ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस हैं या वेंडर्स हैं जो linux जैसे operating system को डेवलप करते हैं और काम करते हैं। तो बहुत सारे यहाँ पे डिस्ट्रो वर्जन आ जाते हैं, जैसे आपका डेबियन है, फेडोरा है, उबंटू है, सेंटोएस है, रेड हैट है, एस यू एस सी है। इसके अलावा kali linux भी इन सब चीजों का ही पार्ट है, पैरेट सिक्योरिटी भी इसी का पार्ट है, उबंटू सर्वर भी आता है, उबंटू क्लाइंट operating system भी आता है। तो सारे operating system क्या है, linux फैमिली से बिलोंग करते हैं। ओके, ये सभी समझो कि these are the flavour of Linux operating system और linux डिस्ट्रीब्यूशन, राइट। तो आप रेड हैट पे काम करें, सेंटोएस पे करें, डेबियन पे, फेडोरा पे, उबंटू पे, सीयूएससी पे, kali linux पे, एवरीथिंग आर सिमिलर. सभी चीजें यहाँ पे क्या है, सिमिलर है। ऐसा नहीं है कि आप रेड हैट पे काम कर लेंगे तो सेंटोएस पे नहीं मिलेगा, तो बिल्कुल सिमिलर होता है। थोड़ा सा डिफरेंसेस होता है, वो जब आप पांच दिन भी काम कर लेंगे तो उसको समझ जाते हैं कि कहाँ से कैसे क्या होता है। तो अभी इतने में किसी को कोई डाउट, जो बेसिक आपको सारी चीजें बताई गई इंस्टॉलेशन से लेकर यहाँ तक?
सर पॉपुलर कौन सा है ज़्यादा?
सारे पॉपुलर्स हैं। पॉपुलैरिटी में ऐसा नहीं है कि कोई डाउन है, बट सबसे मोस्ट पॉपुलर operating system की बात करें तो पेनेट्रेशन के लिए kali linux है, पैरेट सिक्योरिटी है, ऑर्गेनाइजेशन इंडस्ट्री डिमांड के लिए रेड हैट और सेंटोएस है, कंपनी जैसे छोटा स्कूल कॉलेज या क्लाइंट operating system के लिए उबंटू है, और फेडोरा डेबियन ये कहीं सेम उबंटू जैसे ही फैमिली को बिलोंग करते हैं। तो आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग ये सब पॉपुलर होते हैं, राइट। जैसे कंपनी उसको सर्वर सेटअप करना है तो वो डेबियन और इन सब चीजों पे नहीं जाएगी क्योंकि उतना ज्यादा रिलायबिलिटी नहीं मिलता है जितना कि आपको सेंटोएस और रेड हैट प्रोवाइड कर देंगे, राइट। तो रेड हैट पर मैक्सिमम चीजें रन करते हैं और जो छोटी ऑर्गेनाइजेशंस होती है वो सेंटोएस पर अपना फ्री में सारी चीज कर सकती है। बट हाँ, अगर बहुत ही पॉपुलर बहुत बड़े लेवल पर ऑर्गेनाइजेशन लीड हो रहा है या काम हो रहा है जैसे गूगल जैसे, तो वो फ्री के उस पर नहीं जाएगा ना, वो थोड़ा सा नहीं होता है कि मॉडिफाइड और सारी चीजों के साथ जाएगा, प्रॉपर अपडेट और इन सब चीजों पे जाएगा। तो स्पेशल सर्विसेज आपको रेड हैट के अंदर मिलती हैं, इसीलिए थोड़ा पेड operating system आ जाता है फॉर कॉमर्शियल पर्पस, राइट।
क्योंकि इसके अपडेट, इसके उन सब चीज़ों को, रिपोजिटरी सिस्टम को मेंटेन करना, पैकेजेस को मेंटेन करना, सब कुछ उसके वॉलेंटियर्स या वहाँ पे जो एम्प्लॉयज होते हैं वह काम करते हैं, राइट। तो इन सब चीज़ों पे ये काम होता है। तो ये सब चीज़ें होती हैं। अब हमारा ये बेसिक सारा हो गया। अब एक बार हम लोग चलते हैं अपने सेंटोएस ऑपरेटिंग सिस्टम पर, जो कि ये है, और ये लॉक स्क्रीन पर दिखा रहा है। अब थोड़ा सा जी यू आई लेवल पर आज हम लोग इसको एंड कर देते हैं एंड then command line फिर स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से आप माउस पॉइंटर से ऊपर इसको स्क्रॉल कर सकते हैं या एंटर की प्रेस करेंगे, ऑटोमेटिक ये चीज़ ओपन हो जाएगा। और मैं यहाँ से लॉग इन कर सकता हूँ या तो रूट यूजर से या तो अपने लोकल यूजर से। तो मुझे पढ़ाना है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे दिखानी है, तो मैं रूट यूजर से लॉग इन कर लेता हूँ। आप दोनों में से किसी यूजर से अपना काम करना। जब लोकल यूजर से कोई काम करोगे तो वो बोलेगा कि रूट यूजर की परमिशन का पास मतलब चाहिए तो पासवर्ड डालें, तो रूट यूजर का वहाँ पे पासवर्ड डाल के रूट यूजर का सारा काम कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं लॉगिन हो गया। अब सबसे पहले बेसिक सेटिंग्स हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो जो सेटिंग ऑप्शन है, राइट क्लिक करके सेटिंग्स ऑप्शन पे आ जाएंगे और यहाँ से आप ए टू जेड सारी सेटिंग को मैनेज करेंगे। लाइक अगर मैं यहाँ पे चेक करता हूँ वाईफाई ऑन है कि नहीं, तो मेरा अभी WiFi adapter not found, no WiFi adapter found, क्योंकि मेरा वीएमवेयर है और यहाँ पे कोई वाईफाई अडॉप्टर नहीं लगा है। वाईफाई अडॉप्टर होता तो यहाँ पे सारे वाईफाई का नेम दिखाता और जिस वाईफाई से हम कनेक्ट होना चाहते हैं उससे कनेक्ट हो जाते हैं। ब्लूटूथ यहाँ पे कनेक्ट है कि नहीं है आप देख सकते हो। आ, यहाँ पे क्या है, कैसे ब्लूटूथ डिवाइसेस को ऐड ऑन ऑफ जो भी है यहाँ पे सर्च करके वो कर लेगा। बैकग्राउंड सेटिंग आपको बताया ही बताया। नोटिफिकेशन सेटिंग्स होता है, जैसे कि आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन आता रहेगा। This is the notification panel where you will get all uh, update or new uh, मतलब notifications regarding your operating system, right? जैसे कि कुछ अपडेट आया, कुछ एप्लीकेशन इंस्टॉल हुआ, कुछ बग्स आए या किसी तरीके का सिक्योरिटी ब्रीच हुआ, किसी भी तरीके का, तो ये मैक्सिमम जो भी मतलब नोटिफिकेशंस डिटेल्स है यहाँ पे मिलती रहेगी। यहाँ पे एक आइकन वन टू थ्री ऐसे बनता है, तो आप इस पे क्लिक करके जा सकते हैं, राइट। तो नोटिफिकेशन आप ऑन करना चाहते हैं पॉपअप या ऑफ रखना चाहते हैं, अगर ऑफ कर देंगे यहाँ से तो नोटिफिकेशन नहीं दिखेगा यहाँ पे, है ना, तो फिर यहाँ से मैनुअली जा जा कर देखना पड़ेगा। तो बेस्ट है नोटिफिकेशन हमें जरूर ऑन रखना चाहिए। एंड then यहाँ पे सॉफ्टवेयर फाइल आर्काइव या एप्लीकेशंस मैनेज करने के लिए कुछ प्री बिल्ट एप्लीकेशंस हैं। सर्च में आप जैसे कुछ सर्च करना चाहते हैं तो फाइल सर्च के लिए ये फाइल एप्लीकेशन है, बॉक्सेस सर्च के लिए, कैलकुलेटर के लिए, ये सब कुछ दिया हुआ है। तो ये बाय डिफॉल्ट सेटअप जो टूल्स हैं वो सेट हैं, ऐसे ही रहने देना है। जैसे कि अगर कैलकुलेटर आप ओपन करो तो कैलकुलेटर ही ओपन होना चाहिए। तो ये सब चीजें देखो यहाँ पे दिया हुआ है।
लैंग्वेज वगैरह का सेटिंग अगर आपने चेंज करना है तो as per your language setting आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। एंड देन यूनिवर्सल एक्सेस, तो यूनिवर्सल एक्सेस में क्या दिया हुआ है, like contrast ratio, large font अगर कर देंगे तो देखो फॉन्ट वगैरह थोड़ा सा लार्ज दिखने लगा, थोड़ा सा अच्छा लगने लगा यहाँ पे। मतलब थोड़ा सा आप इसको जितना छोटा बड़ा रखना चाहते हैं रख सकते हैं। इसको स्मॉल कर देंगे तो ये सब स्मॉल हो जाएगा। कर्सर का जो साइज है उसको सेट करना चाहते हैं, लाइक इस साइज का या इससे बड़े साइज का, तो आप इसको सेट कर सकते हैं। थोड़ी देर बाद ये अपडेट देखो ऐसे ले लिया करेगा। तो this is the cursor size, और फिर मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। And then zoom option, screen reader वगैरह के लिए यहाँ पे सब ऑफ दिया हुआ है। स्क्रीन रीडर वगैरह ऑन कर देंगे तो जैसे कुछ भी यहाँ पे भी क्या है, स्क्रीन रीडिंग कैसे होती है, अगर कुछ यहाँ पे ओपन रखा जाए तो ये रीड करेगा, एक नहीं होता स्पीक करता है, तो ये पता नहीं ये स्क्रीन रीडर कैसे वो है। बहुत सारे इसके अंदर टूल्स मिलते हैं, साउंड की दिया हुआ, विजुअल इफेक्ट ये सब दिया हुआ है, तो ये सब चीजें नहीं है। अपना अकाउंट लॉगिन करना चाहते हैं जीमेल का और Microsoft, Flickr, Pocket etcetera etcetera, तो सब यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। Privacy related screen lock, location service, history, history वगैरह जैसे यहाँ पे ऑन है तो अगर इसको ऑफ रखना चाहते हैं तो ये सब रख सकते हैं, क्लियर करना चाहें तो क्लियर कर सकते हैं। तो ये कुछ प्राइवेसी बेस्ड सेटिंग है, शेयरिंग बेस्ड सेटिंग है। जो भी आपके मशीन पर शेयर होगा वो सब इस कंप्यूटर नेम से एक्सेस होगा। तो कुछ भी अगर शेयर करना है एक मशीन पर दूसरे से एक्सेस करना है तो ये आपको नेम याद रखना पड़ेगा। इस नेम को आप छोटा बड़ा भी कर सकते हो, क्योंकि नेटवर्क में जितना स्मॉल कंप्यूटर नेम होगा उतना अच्छा से आप क्या कर पाएंगे, एक्सेस कर पाएंगे। तो ये होस्ट नेम वगैरह मैनेज करना बताया जाएगा आप लोगों को। साउंड सेटिंग आप मैनेज कर सकते हैं, कौन सा साउंड यहाँ पे अवेलेबल है, और बैलेंस इसका पूरा मेंटेन यहीं पे होना चाहिए।
शेष सर बक्स क्या होता है?
बग्स मतलब कमियां होती हैं, जब कोई भी चीज के अंदर कुछ कमियां आ जाती हैं ना, जैसे एक इंसान उसको कुछ, तो कुछ ना कुछ जैसे नहीं होता, डिजीज हो जाए कुछ ऐसे, तो उससे वो धीरे धीरे क्या होता है, प्रॉब्लम उसके अंदर बननी स्टार्ट हो जाती है, राइट।
अच्छा।
और एक ना एक दिन अगर वो प्रॉब्लम बढ़ती गई बढ़ती गई तो वो डेड हो जाएगा। तो वैसे ही हमारे एप्लीकेशंस या सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम्स या जो भी टूल्स होते हैं ऐसे, इनके अंदर होता है कि अगर कोई कमी है उसके अंदर तो उसको फिक्स करा जाए, नहीं तो वो धीरे धीरे बड़ी कमी में या हैक अटैक होकर आपका पूरा सिस्टम क्रैश कर सकता है, राइट। तो बग्स मतलब सिंपल समझो कि लैकनेस इन योर मशीन।
ओके, किसी भी चीज से रिलेटेड।
ओके, मतलब बग्स इश्यूज अगर आते हैं सर जैसे कभी।
कम, हाँ, कमी आपके operating system में हो सकता है, आपके हार्ड डिस्क के अंदर हो सकता है। बग्स मतलब किसी भी तरीके की कमी, जैसे आप हार्ड डिस्क, वही मैंने कहा पांच साल से यूज करो तो उसके अंदर समझो कि बग्स जरूर होंगे, है ना, क्योंकि बहुत बार आपने फाइल को स्टोर किया होगा, डिलीट किया होगा, तो उसके अंदर धीरे धीरे हिस्ट्री या कैश फाइल इतनी ज्यादा वो उसमें हो जाती है, तो वो फिर आपकी हार्ड डिस्क स्लो हो जाती है। आपने देखा होगा जब नया नया मोबाइल लेते हो तो वो कितना फास्ट चलता है, फिर साल भर छह महीना बाद वो स्लो क्यों हो जाता है, भले ही आप उसमें एक ही एप्लीकेशन चलाओ। तो उसके अंदर स्टोर करना डेली, वो जब चीजें रीड राइट होती है ना, तो उसके अंदर जो स्टोरेज होता है, स्टोरेज का एक ऑप्शन होता है कि वो सेक्टर, क्लस्टर और नहीं होता है कि इन सब फॉर्मेट में डेटा स्टोर होता है। तो वो सब सेक्टर क्लस्टर, जैसे कि समझो कि एक बैग है, अब एक बैग में आप जब एकदम नया बैग लेते हो तो कुछ भी उसके अंदर रखते हो फॉर एग्जाम्पल के लिए, तो बहुत अच्छे से आप उसके अंदर लगा कर रखते हो। फिर वही जब कुछ पुराना हो जाता है तो क्या रखना है, ऐसे ही भर दिया, ये है वो है, उसका मतलब थोड़ा सा केयर कम हो जाता है, तो वो धीरे धीरे नहीं होता है कि मतलब उस लेवल पे काम नहीं करता जितना कि आपका नए पर कोई भी चीज काम करता है। तो जस्ट because of bugs है ना, तो वो कमियों की वजह से, इसी को कमियां बोलते हैं। नेटवर्क की कमी हो सकती है, फायरवॉल की कमी हो सकती है, मतलब बग्स मतलब जैसे आपने अब नेटवर्क में कोई कॉन्फ़िगरेशन किया और आपने इसके अंदर खुद बग बना दिया कि आपने अपनी आईपी को पब्लिकली शेयर कर दिया, तो ये आपके नेटवर्क का एक बहुत बड़ा बग हो जाएगा। लाइक मुझे आपने अपनी कंप्यूटर की आईपी बता दिया तो वो क्या हो जाएगा, एक बग ही तो हुआ। ओके, तो किसी भी टूल के अंदर, चाहे वो हार्डवेयर मैनर से, सॉफ्टवेयर मैनर से या रिसर्च मैनर से, कोई जो ब्लैकनेस आ जाती है तो वो हमारा बग बोला जाता है कंप्यूटर के अंदर। अब हम लोग यहाँ पे नेटवर्क सेटिंग में आ जाते हैं, लाइक ग्राफिकल आईपी वगैरह प्रोवाइड करना है तो आप यहाँ से देखो hundred Mbps, sorry thousand Mbps का हमारे पास अडॉप्टर है, और मैं यहाँ से इस पे क्लिक करूंगा, आईपी वर्जन फोर को सेलेक्ट करूंगा। बाय डिफॉल्ट हमारा डीएचसीपी से आईपी ले रहा है। अगर आपको नेटवर्क में मैनुअल आईपी देना है, जैसे आपकी कंपनी में कोई आईपी मिली हुई है और आप यहाँ पे आईपी देना चाहते हो, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे अप्लाई कर दूं, आईपी से रिलेटेड अभी पूरा चैप्टर है, बट थोड़ा सा मैं फर्दर वे से बता देता हूँ कि आपने एक कंप्यूटर सिस्टम लिया और इस कंप्यूटर सिस्टम को आप आईपी देना चाहते हो, तो आप आईपी कहाँ से देते हो? आप जब इंटरनेट कनेक्शन लेते हो तो आपके राउटर मॉडेम पर एक आईपी मिलती है, राइट?
मिलती है ना? तो मान लिया कि आपने जो कनेक्शन लिया उस पर उस पे आपको एक आईपी मिली और आपने उस आईपी को आपके राउटर पर असाइन करा जो कि है टेन जीरो जीरो वन इस तरीके से, और फिर आपके कंप्यूटर की आईपी क्या हो जाएगी, दिस इज द राउटर, और यही आपका जो आईपी हो जाएगा यही आपका एज अ गेटवे आईपी हो जाएगा। तो आप जब अपनी मशीन पर आईपी असाइन करेंगे तो इसी रेंज में करेंगे, जैसे टेन जीरो जीरो टू कर दिया, सबनेट मास्क इसका दे दिया और इसका गेटवे टेन जीरो जीरो वन, तो ये हमारा हो जाएगा गेटवे। अब इससे क्या होगा कि आप मतलब कि आपका ये जो सिस्टम है ये डायरेक्टली यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा आपके गेटवे से, और फिर आपका गेटवे क्या होगा, आपके कम्युनिकेशन को आगे फॉरवर्ड करता रहेगा, जैसे कि पब्लिक या वैन कनेक्शन के साथ, राइट। तो ये तरीका होता है। आईपी अभी पूरा आपको पढ़ाया जाएगा, don't worry regarding that, okay. तो
सर गेटवे का यूज क्या होता है किसी भी आईपी में कि दूसरे से कनेक्ट करना?
हाँ, बाहर के नेटवर्क से, हाँ, जैसे हमारा एक घर है, ठीक, और हम गेट लगाते हैं, तो हम गेट की जरूरत हमें क्यों पड़ती है, मतलब गेट कब इस्तेमाल करते हैं, जब हमें या तो अंदर आना होता है बाहर से, या तो बाहर अंदर से बाहर जाना होता है।
सेम अगर हमारे बाहर के ना से कनेक्ट। हम्म। या बाहर जाना होता है।
मतलब आपके नेटवर्क के अंदर जो कंप्यूटर है, जब वो बाहर के किसी कंप्यूटर से कनेक्ट करेंगे तो आपके राउटर या मॉडेम के थ्रू कम्युनिकेशन करेंगे, राइट।
हम्म।
क्योंकि अगर आपने इंटरनेट कनेक्शन ही नहीं लिया है तो फिर आप बाहर कम्युनिकेशन कर सकते हो। मतलब आप एक घर में हो और आपने गेट ही नहीं लगवाया है, घर चारों तरफ से लॉक है, तो बाहर नहीं जा सकते ना, ना ही बाहर से कोई अंदर आ सकता है, तो कोई कम्युनिकेशन नहीं होगा।
हम्म हम्म।
तो सिंपल वही फंडामेंटल है यहाँ पे, राइट।
ओके।
अब यहाँ पे मान लिया कि आपकी आईपी जो थी टेन जीरो जीरो वन थी, तो यहाँ पे ठीक है टेन जीरो जीरो टू हम आईपी कर देंगे, लाइक टेन जीरो जीरो टू कर देंगे, थ्री कर देंगे, फोर, हम कहाँ से कहाँ तक, जैसे टेन जीरो जीरो वन से स्टार्ट होता है तो ten zero zero two five five तक लेकर जा सकते हैं, इलेवन जीरो जीरो वन से स्टार्ट होता है तो eleven zero zero two five five तक लेकर जा सकते हैं, ऐसे करके। नेटवर्क मास्क मतलब सबनेट मास्क, ये तो पढ़ाया ही जाएगा, सबनेट मास्क दे दिया, गेटवे आप अपने राउटर मॉडेम की आईपी दे दिया, बस आपने इतना देने के बाद जैसे आपका सर्वर है, कोई डीएनएस सर्वर चल रहा है, उसकी आईपी भी आप देना चाहते हो तो उसकी भी आईपी दे दिए, और यहाँ से आपने कर दिया अप्लाई, फिर इसको कर दिया ऑन। अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, अपना टर्मिनल ओपन कर सकते हो और अपना चेक कर सकते हो कि आपके सिस्टम की आईपी क्या है। तो आईपी चेक करने के लिए विंडोज में क्या टाइप करते हो आप, आईपी कॉन्फ़िग, बट इस बट इसमें क्या होता है, इफ कॉन्फ़िग होता है,
आईपी कॉन्फ़िग। Yes.
I
I F config होता है, और एंटर करोगे। अब देखो यहाँ पे मैंने टेन जीरो जीरो टू आईपी दिया था।
क्लियर? यहां से भी आपको पता चल जाएगा जब इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखो टेन जीरो जीरो टू आईपी है, गेटवे है, डीएनएस है। ओके, अब इसको दोबारा से हम ऑटोमेटिक कर देते हैं और ये सब ऑप्शन हटा देते हैं एंड देन अप्लाई कर देते हैं, अगेन ऑन ऑफ कर देंगे। अब दोबारा से सेटिंग हमारा किससे ये ले लेगा, डीएचसीपी सर्वर से आईपी ले लिया।
ओके, ऑटोमेटिकली ले रहा है पे।
क्लियर? ऑटोमेटिकली। तो ऑटोमेटिकली कहाँ से ले रहा है ये, हमारे नेटवर्क राउटर से।
डीएचसीपी नेटवर्क राउटर।
हाँ, क्योंकि हमारे नेटवर्क राउटर पे डीएचसीपी चल रहा है। अगर वही नहीं होता तो फिर हमारे सिस्टम को आईपी नहीं मिलती, राइट? तो ये हमारा हो जाता है। फिर यहाँ पे, अ, इसको पूरा का पूरा ऐसे ही ऑन ऑफ करके मैनेज करना है। जब भी नेटवर्क की जरूरत नहीं है तो ऑफ रखें। अगर मान लिया कि गाना मूवी कुछ सुन रहे हो आपके, या कुछ एप्लीकेशन डिजाइन कर रहे हो, कुछ पर्सनल काम कर रहे हो, तो इसको ऑफ रखें। हमेशा इंटरनेट का इस्तेमाल तभी करें जब आपको इंटरनेट की जरूरत हो। फोन पर इंटरनेट ऑन तभी रखें जब आप अपने फोन को इंटरनेट के लिए इस्तेमाल करें, फोन पे इंटरनेट से कोई चीज करें, नहीं तो अनवांटेड नाइट में लगाकर सोकर चले मतलब रख दिया या कोई भी ऐसी चीजें। तो इंटरनेट सबसे बड़ा मतलब कि एक रिसोर्स है आपके इंफॉर्मेशन तक पहुंचने के लिए बाहर के लोगों का या हैकर अटैकर का। हम लोग सिक्योरिटी पढ़ रहे हैं तो हम बहुत सारी चीजों को यहाँ पे एक एक पॉइंट को बताते रहेंगे बीच बीच में कि हाँ ये सब वल्नरेबिलिटीज हैं। हमेशा फोन को इंटरनेट से कनेक्ट करके रखना। कितने लोग ऐसे आप में से अगर दस बारह लोग हैं तो सभी लोग अ, ऐसे ऑन करके रखते होंगे, है कि नहीं? तो उसका मतलब समझ रहे हो, अगर आपका बारह बजे रात में किसी ने आपके फोन को हैक कर लिया और फिर वो सुबह तक चलाएगा, आपके फोन को यूज करेगा, पता नहीं चलेगा आपको, है कि नहीं?
यस सर, बिल्कुल सही बोल रहे हो आप।
तो ऑफ करके फिर हमें रखना चाहिए। सिस्टम पे जरूरत नहीं है ऑफ करके रखें। अपना लैपटॉप का कैमरा जो है उस पे हम लोग स्टिकर लगा कर रखें, या उसका एक आता है छोटा सा दस बीस रुपए का मार्केट में लॉकर आता है, उस पे लगा कर रखें। ये सब आपकी प्राइवेसी है, क्योंकि सिस्टम के अंदर छोटे-छोटे एप्लीकेशन पर क्लिक करने से, वेबसाइट पर विजिट करने से आपके सिस्टम का कैमरा, माइक्रोफोन सब एक्सेस हो जाता है। और एज अ फैमिली हम लोग घर पे रहते हैं, क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, बहुत सारी चीजें होती है ना, तो हमें इन सब चीजों को केयर करना चाहिए फॉर सिक्योरिटी पर्पस। ओके, तो चलो ये सब आपने देख लिया। फिर नेक्स्ट आ जाते हैं डिवाइसेस डिटेल्स। जैसे कि आपने कोई कीबोर्ड माउस कनेक्ट किया है तो वो सब यहाँ पे डिटेल्स में आ जाएगा। माउस पॉइंटर, प्रिंटर कुछ ऐड किया है तो सब यहाँ के डिटेल में आएगा। ओके, फिर आपने, अ, जस्ट नीचे डिटेल्स क्या है, तो ये आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का डिटेल ये बताएगा कि ये चालीस जीबी का हार्ड डिस्क है, सिक्सटी फोर बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसका वर्जन ट्वेल्व पॉइंट समथिंग है, एलवीएम वर्जन, एंड इसका सीपीयू प्रोसेसर, मेमोरी कितना इसमें इस्तेमाल हो रहा है, आपके कंप्यूटर का नेम क्या है। चाहो तो आप अपने कंप्यूटर का नेम यहाँ से भी चेंज कर सकते हो, हो जाएगा। अगर जे जे मैंने कर दिया तो ये अपडेट कहाँ से होगा, ऐसे नहीं होगा।
है ना। तो इसको अपडेट, व्यू अपडेट या ऐसे कुछ नहीं करना है, नहीं तो सॉरी व्यू अपडेट वगैरह से तो आपका एप्लीकेशन अपडेट आ जा रहा है, जैसे कुछ अपडेट वगैरह आया है तो ये सब चीजें यहाँ पे हो जाएंगी। तो इंस्टॉल्ड ये सब है, अगर अपडेट कुछ आएगा तो यहीं से आपको इस एप्लीकेशंस का अपडेट भी मिल जाएगा। फॉर फर्दर पर्पज मैं यहाँ पे अगर बता दूं कि जैसे ग्राफिकली कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल करना चाहते हो, this is the last topic for today, तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, एक्सप्लोर पे आएंगे and then you can select audio video. जैसे ऑडियो वीडियो से रिलेटेड अगर हमारे सिस्टम पर इंटरनेट चल रहा है तो यहाँ पे देखो डाउनलोड हो जाएगा। तो इंटरनेट अभी हमारा ऑफ है, मैं कनेक्ट कर देता हूँ और दोबारा से इसको थोड़ा सा रिफ्रेश करते हैं या दोबारा से इसको क्लोज कर देते हैं, दोबारा यहाँ पे आते हैं और अगेन मैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन मैनेजर ओपन करता हूँ एंड यहाँ पे लाइक यूटिलिटी रिलेटेड मुझे एप्लीकेशन चाहिए, तो अनेबल टू कनेक्ट, थोड़ा सा ये टाइम लेगा, रिबूट वगैरह कर देंगे तो थोड़ा ये अपडेट करके आपको अपडेट देगा, राइट। ऐसा नहीं कि तुरंत ये कनेक्ट हो गया होगा सर्वर से, थोड़ा सा टाइम लेगा, ये एक बार रिबूट वगैरह कर लेंगे तो आपको मिल जाएगा इसका रिजल्ट, राइट। कम्युनिकेशन न्यूज, अभी देखो यहाँ पे अनेबल टू कनेक्ट, क्योंकि अभी मैंने जस्ट इंटरनेट कनेक्ट किया है, पता नहीं चल रहा है कि नहीं चल रहा है, तो ये आपको एप्लीकेशन मिल जाएगा और सिंगल क्लिक पर आप इंस्टॉल कर सकते हैं जो इसके अंदर एप्लीकेशन है, ओके। तो ये है, तो हमारा ये फर्स्ट चैप्टर था introduction of linux operating system and GUI। इसको आप लोग देखेंगे, इंस्टॉल करके मैनेज करेंगे। अभी कोई डाउट तो नहीं?
No,
इजी है, सारी चीजें इजी हैं, अगर ध्यान से आपने पढ़ लिया, समझ लिया तो कुछ भी नोट भी करने की जरूरत नहीं, इतना आसान टेक्नोलॉजी। तो ठीक है, इसको आप लोग देख लेना। बाकी कमांड्स वगैरह जो भी कल से चलेंगे, बेसिक या हायरार्की सिस्टम पढ़ाएंगे तो फिर आगे का नोट्स भेज देंगे, ठीक है।
जी सर।
नोट्स मिल जाएगा आप लोगों को।
Right sir.
ये वाला भी भेज दूं क्या, ये जो मैंने अभी यहाँ पे कुछ ये नोट किया,
No sir.
इसकी जरूरत है?
सर वी ऑलरेडी मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया।
जी सर स्क्रीनशॉट ले लिया था।
हाँ, स्क्रीनशॉट जैसे कुछ ऐसा है, कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, नॉर्मल है तो
सर एक मिनट।
स्क्रीनशॉट ले लिए थे सर इसके।
ठीक ठीक ठीक, चलिए ठीक है, okay, good night.
Thank you sir, thank you for the session.